कटनी कलेक्टर शाशी गूशन सिंध में बहोरी बन क्षेत्र का दौरा कर चारो सीमा को चेक किया जिसमें किसी प्रकार की कमी नहीं दिखी वही जबलपूर से आने वाले चेक पोस्ट नाके पर कड़ी नजर रखी जा रही है क्योंकि जबलपूर में बढ़ते हुए मरीजों की संख्या को देखते हुए कड़ी सुरक्षा की गई है वही मज़ोली चेक्पोस्ट नाका, दमोग चेक्पोस्ट नाका वापनना चेक्पोस्ट नाको पर व्यवस्ताओं का जायजा लिया और वहाँ पर तैनात कुलिस करनी वा पूटवार को PPE किद देकर ड्यूटी करने को कहां गया वही बाकल स्कृत चेक पोस्ट पर ग्राम रक्षा समिती के सदस्यों से जानकारी लीव इसी प्रकार सराहनिय कार्य करने पर समिती को बधाई देते हुए समिती के कार्यों की प्रशन साकी जिसमें अपनी सुरक्षा और दूसरों की सुरक्षा हो सके इस दौरे में सामिल SDM रोहित सी सोनिया तहसीलदार विजद विवेदी नायग तहसीलदार निधी तिवारी SDOPP के सारस्वत जनपत पंचायद CEO मीना कश्यप बहुरी बन थाना प्रभारी रेखा प्रजापतिक बाकल थाना प्रभारी आद्वी मिश्रा अन्य उपस्थित रह जी बहुरी बन के दोड़े में सार रहे हैं अज क्या देखा गाए सारी बहुरी बन बाकल रसकेहा और बॉर्डर के जितने भी आउट पोस्थ हैं उसका हम लोगों ने निरिक्षन किया तुरी टीम के साथ में और जो यहां पे फ्रंट लाइन करोना वेरियर हैं करोना के ज नाओं में मजदूरों की क्या इस्टिति ए मजदूर कहां कहां से आ रहे हैं और उनको निर्देश दिये कि जो भी बाहर से आने वाले हैं उनको होम परण्टाइन करें 14 दिनों के लिए उनका नियमित स्वास्थ परेक्षन करें और इस्थिते पूरी निगाह रखें सतरक् किसी तरह की कमी नहीं पाई गई लेकिन अभी खत्रा कला नहीं है सतरक रहनी के जरुवत है यह उनलों को सब को समझाई दिए अपने आसपास की हर छोटी बड़ी खबर तेखने के लिए हमारे चैनल पुलिस बीरोक्रेट्स निव्स को बेल आइकान दबा कर सब्सक्राइब करें जिससे आपको हर खबर समय से मिलती रहे अधिक जानकारी के लिए हमसे संपर्क करें हमारे कॉंटेक नमबर है 9039-011886 9770229999